दो हज़ार अठारह की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक tumbbad एक ऐसी फिल्म है जिसे अगर आपने नहीं देखा तो शायद आपने कुछ भी नहीं देखा। बॉलीवुड में साल दो साल में कभी एक ऐसी फिल्म आती है जिसमें आप कोई कमी नहीं ढूंढ सकते, लेकिन हम में से कई लोग ऐसे हैं जो कुछ कारणों से इन बेहतरीन फिल्मों को भी नहीं देख सकते। किसी को ऑफिस के काम से फुर्सत नहीं है तो किसी को शाम का खाना बना के तैयार करना है और किसी के शहर में तो सिनेमा थिएटर ही नहीं है। लेकिन घबराइए मत, फिल्मी इंडियन के साथ आप सभी नई पुरानी बड़ी बड़ी फिल्मों का सफ़र बिना टिकट के पूरा कर सकते हैं। बस अगली उड़ान भरने के लिए सब्सक्राइब बटन और इस घंटी को जल्दी से दबा दीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप भी अपने दोस्त से tumbbad को लेके काफ़ी सारी चर्चा कर सकते हैं। ये देवी माँ है पूर्ति की देवी, यानी ये जो धन दौलत, रुपए पैसा, अनाज, भोजन, खाना पीना, ये सब हमें पूर्ति की देवी से ही वरदान में मिला है। यहाँ तक कि जिस धरती पर हम रहते हैं वो भी देवी माँ की कोख है। हम इंसान इसके अंदर अपनी ज़िंदगी का गुजारा कर रहे हैं। पूर्ति की देवी ने अपनी कोख से सोलह करोड़ देवी देवताओं को जन्म दिया, जिनमें से उनकी पहली संतान है हस्तर। हस्तर कहने के लिए तो देवता है, लेकिन वो मन से लालची है, इसीलिए उसने देवी के एक हाथ से सोना तो चुरा लिया, लेकिन दूसरे हाथ से अनाज चुरा पाता उससे पहले बाकी देवताओं ने उसको मारने का फैसला कर लिया। देवी माँ को अपनी संतान से प्यार है, इसलिए उन्होंने उसको बचा तो लिया, लेकिन एक शर्त के साथ। शर्त ऐसी कि हस्तर हमेशा सोता रहेगा और कोई भी उसकी बाकी देवताओं जैसी पूजा नहीं करेगा। हजारों साल तक देवी माँ की कोख में सोने के बाद हस्तर को नींद से खुद इंसानों ने जगाया और इसके बाद उसका मंदिर भी बनवाया गया। फिल्म का मुख्य किरदार है विनायक राव। दरअसल विनायक के पूर्वजों ने ही हस्तर का मंदिर tumbbad नाम की एक जगह पे बनवाया था। विनायक के पूर्वजों को उस खजाने का राज जानना था जिसे हस्तर ने देवी माँ के हाथों से चुरा लिया था। इस खजाने को पाने के लालच में ही विनायक की दादी का पूरा शरीर एक श्राप से जल चुका है, एक ऐसा श्राप जिसमें वो सिर्फ खाती हैं और सोती हैं। इसके अलावा उनकी खुद की मौत भी उनके हाथ में नहीं है। उनकी भूख को मिटाना भी नामुमकिन है, इसलिए उनको शांत रखने के लिए सो जा वरना हस्तर आ जाएगा लाइन का इस्तेमाल करना पड़ता है। लेकिन खजाने को पाने का तरीका सिर्फ दादी को पता है, इसलिए विनायक उनको खजाने के बारे में जानने के लिए कोशिश करता रहता है। लेकिन इस खजाने का जिक्र करना इतना अशुभ है कि इसमें सबसे पहले विनायक के पिता और उसके बाद उसके भाई की मौत हो जाती है। जब विनायक की माँ को उनके बेटे के लालच के बारे में पता चलता है तो वो उसे tumbbad से दूर ले जाती हैं। लेकिन पंद्रह साल बाद जब विनायक की माँ की मौत हो जाती है तब वो वापस खजाने की खोज में tumbbad लौट आता है। सबसे पहले उसे अपनी दादी उसी घर में मिलती हैं जिसे कई सालों पहले छोड़कर वो अपनी माँ के साथ चला गया था। श्राप की वजह से विनायक की दादी मरी नहीं है और उनका पूरा शरीर सड़ चुका है और उनके सड़े शरीर में से एक बड़ा पेड़ उग गया है। विनायक उनको मुक्ति देने के बदले में उनसे खजाने को पाने की पूरी जानकारी हासिल कर लेता है। इसके बाद वो उनके सड़े हुए शरीर को आग लगा देता है। इसके बाद फिल्म आगे बढ़ती है तो पता चलता है कि विनायक रहस्यमय तरीके से कुछ सोने की मुद्रा अपने दोस्त को बेच के काफ़ी सारे पैसे कमाने लगता है। उसकी बीवी भी इस बात से अनजान है कि ये सोना आखिर विनायक लाता कहाँ से है। विनायक का दोस्त भी पैसे के लालच में विनायक के पीछे पीछे tumbbad तक पहुंच जाता है।
इसके बाद फिल्म में सामने आता है वो राज जिसे जानने के लिए हम सभी दिल थाम के बैठे हैं। होता यह है कि विनायक को इस बात की खबर लग जाती है कि उसका दोस्त उसके पीछे पीछे तुम्बाड़ आया है, इसलिए वो जानबूझ के देवी माँ की कोख का रास्ता उसको दिखा देता है। जब वो देवी माँ की कोख में जाता है तो हस्तर उस पर हमला कर देता है और विनायक का दोस्त उसकी दादी की तरह श्राप में फंस जाता है। इसके बाद विनायक खजाने को पाने का असली तरीका हमारे सामने रखता है। दरअसल हस्तर को अनाज का लालच है और डर भी, इसीलिए विनायक जब भी देवी माँ की कोख में जाता है तो वो अपने चारों तरफ एक आटे का गोला बना लेता है। हस्तर अगर इस गोले के नज़दीक आता है तो वो नष्ट हो जाएगा। हस्तर की खाने की भूख मिटाने के लिए विनायक उसकी तरफ आटे में पानी मिला के एक गुड़िया फेंक कर देता है। जब तक हस्तर उस गुड़िया को चबाता है, इतने में विनायक उसकी कमर से बंधी सोने की मुद्रा वाले बैग में से जितना हो सके मुद्रा निकाल लेता है। मुद्रा पाते ही विनायक फटाफट से देवी माँ की कोख से बाहर निकल जाता है और हस्तर अंदर ही बंद रह जाता है। फिल्म जब आगे बढ़ती है तो पता चलता है कि विनायक पुणे शहर के रईसों में गिना जाने लगा है, लेकिन समय के साथ साथ उसकी उम्र भी बढ़ गई है और उसका शरीर अब कमज़ोर होने लगा है। इसीलिए अब वो अपने बेटे को तुम्बाड़ ले जाके खजाने के बारे में बताना चाहता है। वो उसे पूरी तरह तैयार करने के लिए घर में ही एक रस्सी पर बार बार चढ़ने उतरने की प्रैक्टिस भी करवाता रहता है। जब वो उस लायक बन जाता है तब विनायक अपने बेटे को लेके तुम्बाड़ जाता है और हस्तर से जुड़ी पूरी बात उसको समझा देता है। विनायक का बेटा उसकी तरह ही लालची है, इसलिए वो विनायक से आगे बढ़ के एक नया प्लान तैयार करता है। वो विनायक को सलाह देता है कि चार पांच सोने की मुद्रा से कुछ नहीं होगा, बल्कि उनको हस्तर का सोने वाला बैग ही चुरा लेना चाहिए। हस्तर को ज़्यादा देर रोकने के लिए उन्हें एक नहीं बल्कि कई सारी आटे की गुड़िया उसकी तरफ फेंकनी होंगी। विनायक अपने बेटे की बातों में आ जाता है और देवी माँ की कोख में उसे लेकर चला जाता है। लेकिन यहाँ पे आता है फिल्म का सबसे बड़ा ट्विस्ट, जिसकी मदद से डायरेक्टर ने इंसानी सोच पर कई सारे सवाल खड़े किए हैं। जब विनायक और उसका बेटा हस्तर की तरफ कई सारी आटे की गुड़िया एक साथ फेंकते हैं तो हर गुड़िया को खाने के लिए एक नया हस्तर जन्म ले लेता है। इसका सीधा मतलब ये है कि जैसे हम इंसानों के पास रुपए पैसा बढ़ता है, वैसे ही हमारे अंदर की ज़रूरतें और लालच बढ़ जाता है। हमारे पास कितना भी धन दौलत क्यों ना आ जाए, हमें हमेशा उससे ज़्यादा चाहिए रहता है और अंत में होता वही है जो विनायक और उसके बेटे के साथ होता है। विनायक अपने बेटे की जान बचाने के लिए ढेर सारी आटे की गुड़िया अपने शरीर से बांध लेता है और देवी माँ की कोख से बाहर भागने लगता है। उसके पीछे पीछे सारे हस्तर बाहर आ जाते हैं और देवी माँ से मिले श्राप से सभी हस्तर नष्ट हो जाते हैं। इसके बाद विनायक का बेटा तो सही सलामत बच जाता है, लेकिन विनायक को श्राप लग जाता है और उसका शरीर पूरा जल जाता है। अपने पिता को ऐसे हाल में देखने के बाद विनायक का बेटा उसको मुक्ति देने के लिए उसमें आग लगा देता है और यहाँ पे फिल्म का एंड हो जाता है। इस फिल्म से सबसे बड़ी सीख जो हमें लेनी चाहिए वो ये कि हमें लालच से जितना दूर हो सके उतना दूर रहना चाहिए। एक बार अगर लालच के दलदल में फंस गए तो उससे बाहर निकलना नामुमकिन है और इस लालच का अंत हमेशा बुरा और दर्दनाक ही होगा। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। कमेंट करके ज़रूर बताना कि फिल्म में आपको सबसे अच्छा क्या लगा। मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।